दोस्तों इस video को Like करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन यूट्यूब पर रेगुलर मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Anil Thakur official में। तो दोस्तों अगर आप Paytm Payments Bank का यूज़ करते हो और आपके पास उसका debit card भी है जो कि रुपए का होता है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकती है। देखिए इस वीडियो का जो मेन थीम है वो क्या है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। मान लीजिए आप Paytm Payments Bank का यूज़ करते हो और आपके पास Paytm का एक debit card भी है, ठीक है, और आपके अकाउंट में बैलेंस भी काफ़ी ज़्यादा है या लगभग दस हज़ार बीस हज़ार या आप जितना मानते हैं अच्छा खासा बैलेंस आपके अकाउंट में उपलब्ध है। और आपका जो debit card है आपके किसी जान पहचान या किसी व्यक्ति के पास किसी कारणवश पहुंच गया है और उससे आपके debit card का जो नंबर है, चार अंकों का जो atm का पिन होता है वो भी उसको पता है, ठीक है, लेकिन उससे आपको debit card कभी भी मिल सकता है, ये भी आपको पूरा विश्वास है, ठीक है। मतलब कि आपका debit card ना तो खोया है ना फिर किसी दूसरे अनजान व्यक्ति के पास गया है, जिसके पास गया है उससे आपको debit card मिल जाएगा, लेकिन आपको फिलहाल उस व्यक्ति पे भरोसा नहीं है तो आप अपना अकाउंट कैसे बचा सकते हो। अब देखिए यहाँ पे दो सिचुएशन है कि आपको आपका debit card ब्लॉक भी नहीं करना है, लेकिन आपको उस व्यक्ति पे भरोसा भी नहीं है और उसके पास आपकी atm कार्ड के साथ साथ आपका atm पिन भी उसको पता है, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन में आप क्या कर सकते हो, ऐसी सिचुएशन में आप अपना atm कार्ड जो कि आपका Paytm का है उसे आप डीएक्टिवेट कर सकते हो। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे ब्लॉक करने का शब्द मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ब्लॉक करना अलग चीज़ है और डीएक्टिवेट करना अलग चीज़ है। तो यहाँ पे आप टेम्परेली अपने debit card को मैनुअली आप जो है डीएक्टिवेट कर सकते हो Paytm एप्लीकेशन से। अब आपको ये चीज़ करनी कैसे है वो मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली समझाऊंगा Paytm एप्लीकेशन में। तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने जाना है यहाँ पे Paytm के एप्लीकेशन में, और Paytm के एप्लीकेशन में यहाँ जाने के बाद आपको यहाँ पे इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको करना क्या है, ध्यान से आप यहाँ पे देखिएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। आपको जाना है अपने Paytm बैंक के ऑप्शन में, और अपने Paytm बैंक के ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे जो चार डिजिट का जो नंबर होता है आपका वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। तो यहाँ पे हम स्क्रीन थोड़ा सा ब्लर कर देते हैं और मैं यहाँ पे चार अंकों का पिन टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे एक नई स्क्रीन आपके सामने खुल जाएगी। तो यहाँ आपको क्या करना है, आपको जो यहाँ पे आपका Paytm का debit card जो कि रुपए का होता है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो नीचे आपको देखिए एक ऑप्शन दिखाई देता है view and manage your debit card, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शंस दिखाई देते हैं। पहला मैनेज कार्ड, दूसरा रिक्वेस्ट न्यू कार्ड, तीसरा व्यू ऑफर एंड बेनिफिट्स, और उसके बाद जो चौथा ऑप्शन है वो है नीड हेल्प। तो यहाँ पे देखिए आपको अपना कार्ड डीएक्टिवेट करने के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे सबसे पहले जो एक पहला ऑप्शन है वो दिखाई देता है मैनेज कार्ड का, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम इस पे क्लिक कर देंगे आपके सामने यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिखाई देता है Debit card is active for use. तो यहाँ पे जो इस ऑप्शन को है आपको क्लिक करके डिसेबल कर देना है। अब इससे होगा क्या कि आपका जो debit card है जिस भी व्यक्ति के पास है वो चाहे कितना ही प्रयास कर ले वो यूज़ नहीं होगा, ना ही उससे पैसे निकलेंगे। तो इस फीचर का यूज़ करने से ये फ़ायदा आपको होगा कि जिस भी व्यक्ति के पास आपका debit card होगा वो गलत यूज़ नहीं कर पाएगा, वो आपके अकाउंट से पैसा नहीं निकाल पाएगा। और मान लीजिए उस व्यक्ति से आपको debit card फिर मिल जाता है वापस, तो आप इसको वापस से इनेबल कर सकते हो, यानी कि आपका कार्ड आप वैसे ही यूज़ कर सकते हो जैसे आप पहले यूज़ करते थे, लेकिन टेम्पोरली आप जब भी चाहो इसको डिसेबल या फिर डीएक्टिवेट आप कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर Paytm से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो या पूछ सकते हो। और इसके साथ ही अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like करना मत भूलेगा और हमारे YouTube channel Anil Thakur Official को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा। और टैक्स से रिलेटेड मेरी दूसरी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल पर विजिट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में हमारे YouTube channel Anil Thakur Official पर। तब तक के लिए धन्यवाद।